जैसा की लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि तैंग शैंग जीवू को बचाने के लिए उस एप के पीछे जाने लगता है। उसे बचाने की कोशिश करता है और उसको ब्लू सिल्वर प्लांट की मदद से जकरने की कोशिश करता है। जब ये मकडी घायल हो। अब काफी लड़ाई करने के बाद फाइनली मकडी तैंग शैंग को अपना डंक मार देती है और तैंग शैंग बेहोश हो जाता है। अब कुछ देर बाद आँख खुलती है और वो अपने आपको पिछले जनम में जगा हुआ पाता है। वो अप तैंग सेक्ट में वापिस आ चुका था और वहाँ पर पुराने वाले एल्डर्स ही मौजूद थे। वहाँ तैंग शैंग खड़ा होता है और वो अपने इस लाइफ की मेमरी बिलकुल भूल चुका होता है। उसे याद नहीं होता कि जीवू कौन है, श्रेक स्कूल क्या है और वो कहां रहता था। वहाँ वो फिर बाकी लोगों से बात करता है और उनके साथ खुल मिल जाता है लेकिन तभी एक आदमी कुछ शब बोलता है जो जीवू बोला करती थी। अब इससे तैंग शैंग को विजन्स आने लगते हैं और उसे धीरी धीरी सब यादा जाता है कि वो यहाँ का नहीं है, वो तो मर चुका था और उसकी अगली लाइफ में वो दूसरी दुनिया म ले था, वो समझ जाता है कि वो यहाँ बिलॉंग नहीं करता, इसलिए वो फिर से सुसाइट करने की कोशिश करता है, एल्डस उसे ऐसा ना करने को कहते हैं और कहते हैं कि तुम चाहो तो यहाँ रह सकते हो, लेकिन तैंग शैंग को जीवू को बचाने के लिए वापिस जा जाता है, वो अब होश में आकर अपने आपको मकडी के जाल से छुडाता है, और जीवू को याद करते हुए उस मकडी पर अपने हैमर से उस पर वार करता है, और उस हैमर से मकडी बहुत कभजोर हो जाती है, जिस वज़े से अब तैंग शैंग को हिडन वेपन्स तो इस बार दादी के साथ दादा भी मौजूद है, और वो दादा दादी अपनी पोती के लिए इस मकडी को ढून रहे थे, लेकिन आज दूसरी बार तैंग शैंग ने पोती का शिकार छीन लिया है, जिस वज़े से दादा दादी दोनों को बहुत गुसा आता है, हाला कि ये मकडी बहुत स्ट्रॉंग थी, और इसको मारने के लिए दादा दादी दोनों को अपनी फुल स्ट्रेंथ का यूज़ करना पड़ता, जबकि तैंग शैंग ने इसे अकेले ही मार गिराया था, इस बात से दादा बहुत शौक होते हैं, लेकिन वो अपनी पोती के गुनेग और दूसरी चोईस ये कि अगर तैंग शैंग पहली चोईस को नहीं मानेगा, तो वो पोती के सोल बीस्ट को चुराने के जुर्म में मारा जाएगा, अब तैंग शैंग उनकी पहली चोईस को मान जाता है, जिसमें वो लेकिन अपनी एक शर्त रखता है, वो कहता है कि मैं आपके परिवार में शामिल होने को तयार हूँ लेकिन आपको मेरे साथ चल कर मेरी मदद करनी होगी और जीवू को जाइंट एप से बचाना होगा अब जाइंट एप का नाम सुन कर दादा दादी दोनों उसे मरा कर देते हैं क्योंकि जाइंट एप बहुत जादा शक्तिशाली था और सोल लैंड का सबसे बड़ा ग्राइंड मास्टर भी उसको नहीं हरा सकता था इसलिए वो उसकी शर्थ को ठुकरा देते हैं जिसके बाद तैंग शैंग भी उनसे ये कह देता है कि अगर तुम मेरी शर्थ नहीं मान रहे हो तो मैं भी तुमारे परिवार में शामिल नहीं होँगा अब दादा को गुसा आ जाता है और वो उसे लड़ने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन तब ही वहां मिस्टर जाओ के साथ बाकी बच्चे आ जाते हैं और दादा दाधी को रोकते हैं वो उनसे बाते करके उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं कि तैंग शैंग ने अपनी जान बचाने के लिए इस मकडी को मारा था लेकिन जब वो नहीं मानता तब मिस्टर जाओ दादा को अकेले में ले जाते हैं और उसे बताते हैं कि तैंग शैंग ग्रैंड मास्टर का डिसाइपल है अब ग्रैंड मास्टर का नाम सुनकर दादा शांत पर जाता है क्योंकि वो ग्रैंड मास्टर की इज़त करता है और वो अब तैंग शैंग को बिना कुछ कहे वापस जाने लगता है लेकिन ये बात पोती को सहन नहीं होती पोती तैंग शैंग से बदला लेना चाहती थी इसलिए वो तैंग शैंग को चनौती देती है और कहती है कि मैं तुम्हें इस बार हराऊंगी और अगर फिर भे तुम जीत गए तो तुमें सोल बीस्ट की स्पिरिट रिंग को खासिल कर सकते हो अब टैंग शैंग उसकी चुनोती को मान लेता है लेकिन तब ही आसकर वहां आ जाता है और कहता है कि इस शर्त में एक और चीज आड़ करनी होगी वह इस शर्त में एक चीज और आड़ करता है जिसके एकोडिंग अगर तैंग शैंग जीतेगा तो पोती को तैंग शैंग को किस करना होगा अब पोती को गुसा आ जाता है लेकिन दाधा और दादी को बहुत खुशी होती है क्योंकि वो तो चाहते ही थे कि उनकी पोती तैंग शैंग जैसे ताकतवर आदमी के साथ रहे अब उनके बीच एक competition रखा जाता है जिसके अंदर उन दोनों को 20 मीटर दूर खड़े पेर पर निशाना लगाना था उनको 16-16 blade दिये जाएंगे और उनको एक blade में livers को फसा कर इस way में फेकना है कि वो हवा में blade पहले leaves को catch करे और फिर पेर पर जाकर लगे अब फिर competition स्टार्ट होता है और पोती अपने blades फेकती है जिसमें वो हर एक blade में एक पत्ता फसा लेती है और उसके सारे blades पेड पर जाकर लगते है अब वो बहुत जादा खुश होती है और तैंक शैंग की तरफ देखकर attitude में कहती है कि तुम डर गए हो क्या जो अभी तक अपने blade नहीं फेके हैं जिस पर उसके दादा उसे बताते हैं कि जब तुम अपने blade फेक रही थी उसी वक्त तैंक शैंग ने भी फेके थे और तैंक शैंग की स्पीड इतनी तेज थी कि तुम उसे देख भी नहीं पाई और तैंक शैंग के blade में 10-10 पत्ते फसे हैं अब ये सुनकर पोती बहुत उदास हो जाती है क्योंकि वो ये competition हार चुकी थी अब तैंक शैंग उसके पास जाता है और उसे संभालता है और कहता है कि तुम्हें निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं इस weapons की practice 9 सालों से कर रहा हूँ और मेरे इस weapons का नाम hidden secret weapon है वो इसके बारे में उसे और बताता है और कहता है कि अगर तुम ये सीखना चाहती हो तो मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ अब पोती तैंक शैंग के इतने polite nature को देख कर उससे impress हो जाती है तैंक शैंग उसे अपने secret weapons भी gift के रूप में देता है और पोती अब बहुत खुश होती है वो फिर उसे जल्दी से किस करके शर्माते हुए वहां से चली जाती है अब तैंक शैंग फिर उस मकडी की spirit ring हासल करता है इस मकडी का नाम human face demon spider है वही शेहर के स्कूल में हम grand master को देखते हैं जो तैंक शैंग के बारे में ही सोच रहे थे और उन्हें उसकी याद भी आ रही थी अब अगले दिंग तैंक शैंग के पिता तैंग हाओ उस जगह आते हैं जहां तैंक शैंग ने मकडी से लड़ाई की थी और वहां वो बहुत सारी blue silver plant को देखते हैं और अपने बेटे की कापलियत पर बहुत गर्व महसूस करते हैं वहां से वो एक जगह जाता है जहां हर तरफ तपाही मची हुई थी वहां कुछ blue silver plants भी मौजूद थे और वहां से वो अपने पुराने दिनों को याद करता है और अब हमें तैंग हाउ की black story पता चलती है तैंग हाउ अपनी सुन्दर सी बीवी और अपने infant baby के साथ इसी जगह पर खड़े थे और वो किसी से बच कर कहीं भाग रहे थे तैंग हाउ अपने hammer का use करके अपने बीवी बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहे थे तैंग हाउ बहुत जादा शक्तिशाली थे और वो अपनी बीवी को किसी भी कीमत पर बचाना चाहते थे उसकी बीवी का नाम यन है और उसके पीछे great soul land master पड़ा हुआ है उस पर war करता है लेकिन इस पार भी तैंग हाउ उसके war से बच जाता है और फिर से भागने लगता है लेकिन थोड़ी देर चलने पर अब वहाँ और भी soul land master आते है और वहाँ अब उन soul land master को आदेश देने वाला आदमी भी आ जाता है जो पूरे continent में सबसे ज़्यादा दाकतवर इंसान है वो उनसे कहता है कि तुम दोनों ने एक दूसरे से प्यार करके अच्छा नहीं किया क्योंकि ये भगवान के नियम के विरुद है जिस पर तैंग हाउ ये कहकर उसकी बात को इग्नोर करता है कि तुम कौन होते हो जो हमें भगवान के नियमों के बारे में बताओ वो आदमी उसको ये न से दूर करना चाहता था लेकिन तैंग हाउ ये न से बहुत प्यार करता था इसलिए वो अब उससे भी फाइट करने जाता है लेकिन तभी वहाँ ये न आ जाती है क्योंकि उसे पता था कि तैंग हाउ अकेले चार-चार सोल लैंड मास्टर को नहीं हरा पाएगा वो अपने आपको सैक्रिफाइस करने को तयार हो जाती है और वो इनफान बेबी को तैंग हाउ को पकड़ा कर मर जाती है उसके मरने से वहाँ बहुत सारी ब्लू सिल्वर ग्रास पैदा हो जाती है क्योंकि ये न की स्पिरिट सोल ब्लू सिल्वर ग्रास थी अब ये इनफान बेबी ही तैंग शैंग है और यिन ने तैंग हाउ से प्रामिस लिया था कि वो तैंग शैंग की परवरिश अच्छे से करेगा इसलिए अब तैंग हाउ अपने बीटे पर नजर रख रहा है अब तैंग हाउ यिन को बहुत याद करता है और इस जगह पर ब्लू सिल्वर ग्रास को यिन समझ कर उससे बाते करने लगता है वही तैंग शैंग जो थर्ड स्पिरिट रिंग को एब्जॉब कर रहा था वो जीवू को याद करने लगता है उसे स्पिरिट रिंग को एब्सॉब करने में बहुत जादा दिक्कत हो रही थी क्योंकि ये मकडी बहुत जादा स्ट्रॉंग थी और तैंग शैंग इसको सहन नहीं कर पा रहा था लेकिन अब अगर वो बीच में छोड़ कर उड़ता है तो उसकी जान को खत्रा हो सकता है तभी वहाँ जीवू भागते भागते आ जाती है और उसको जिन्दा देख सब बहुत जादा खुश होते हैं वो उनको बताती है कि एक काव रोर के सुनने से वो जाइंट इप नर्वस हो गया और उसने अपने आप मुझे छोड़ दिया वो उने फिर ये भी बताती है कि उसकी भी लेवल 30 हो गई है और उसको रात में एक बीस्ट दिखा था उसने उस बीस्ट को मार का स्पिरिट रिंग भी हासल कर ली है और सभी ये सुनकर बहुत खुश होते हैं लेकिन अभी उनकी टेंशन घटी नहीं थी क्योंकि तैंग शैंग बहुत शक्तिशाली स्पिरिट रिंग को एब्सॉब कर रहा था और अब वो तैंग शैंग के होश में आने का ही वेट करने लगते हैं वही दूसरी तरफ ग्रैंड मास्टर अब श्रेक स्कूल के दीन से मिलने आते हैं और वो दोनों तैंग शैंग के बारे में ही बात करते हैं और ग्रैंड मास्टर अब तक जो भी कुछ हुआ उस बारे में सुनता है तो वो समझ जाता है कि Mr. Zhao को Tang Shang के पिता Tang Hao ने ही पीटा था और फिर वो Tang Hao का बैज उन्हें दिखाता है अब फिर हमें Tang Shang को दिखाते हैं जो Spirit Ring को एब्सॉब कर रहा था और फाइनली वो इसको एब्सॉब कर लेता है जिसे देख कर सब बहुत जादा खुश होते हैं लेकिन तभी Tang Shang mutate होने लगता है और उसकी कमर में से मकड़ी जैसा पैर निकलने लगता है Mr. Zhao समझ जाते हैं कि एब्सॉब करते वक्त मकड़ी और ये mutate हो गए है और अब situation worst होने वाली है अब ये सुनकर सारे बच्चे डर जाते हैं और इसका solution पूछते हैं जिस पर Mr. Zhao सिर्फ एक ही solution बताते हैं कि उन्हें सिर्फ wait करना होगा अब Tang Shang फिर से बेहोश हो जाता है और पहले तो उसे जीवू की ही आदाती है जो उसे दूर जा रही थी और फिर वो फिर से अपने पिछले जनम में पहुँच जाता है जहां हमें अब ये पता चलता है कि उसने आखिर पिछले जनम से सीक्रेट लाइब्ररी में जाकर सीक्रेट नॉलिज क्यों चुराई थी असल में Tang Shang को पढ़ने और अलग-लग नॉलिज प्राप्त करने का बहुत शौक था वो अलग-लग टेक्नीक्स और वेपन्स के बारे में पढ़ना और रिसर्च करना चाहता था वो अपने भी कई सारे वेपन्स बनाया करता था लेकिन उसके इस टैलेंट की वहाँ कोई कदर नहीं करता था उसके साथ रहने वाले बच्चे उसके वेपन्स को देखते तक नहीं थे और उसके सामने ही उसकी बुराई करके उसके वेपन्स को तोड़ दिया करते थे जिस वज़े से Tang Shang बहुत फ्रस्ट्रेट रहा करता था और Tang Shang अब कुछ बड़ी और सीक्रिट नॉलिज प्राप्त करना चाहता था और इसलिए अब वो एल्डर्स से सीक्रिट लाइब्ररी के सीक्रिट वेपन्स के बारे में पढ़ने को कहता है जिस पर एल्डर्स उससे बहुत गुस्सा करते हैं क्योंकि उन वेपन्स और उस नॉलिज के बारे में जानने का हग किसी को नहीं था इसलिए वो उसे बहुत गुस्सा करते हैं और उसे इस क्लैन से निकल जाने को कहते हैं और फिर यही ये एपिसोड इस तरह खतम हो जाता है